आज किस वीडियो में दूसरों आप लोग गाइड करने वाल हों कि कैसे आप अपने किसी वे Android डिवाइस के बूट लोडर को कैसे आनलाग कर सकते हैं वो भी 100% working method है and बिल्कुल free method है कोई bootloader code required नहीं होगा कुछ भी नहीं है just and किसी तरह के application को भी आप लोगों ने install नहीं करना and third ये limited number of devices के लिए available है just because कि ये free method है and ये अभी limited number of devices के लिए available है बट day by day अपडेट हो रहा है and जैसे ही कुछ new updates आएगी वो भी आप लोगों के साथ further वीडियो में शेयर करता रहूँगा तो चले शुरू करते हैं बट शुरू करने से पहले अगर अभी आगा आपनी चैनल को subscribe नहीं करें and अगर वीडियो लाइक नहीं की तो याद लाइक कर दो and share ज़रूर कीजेगा तो चले शुरू करते हैं and let's get started सबसे पर दोस्तों आप लोगों ने अपने PC या लैप टॉप के ब्राउजर में जाना है एंड ब्राउजर में जाने के बाद वहां पर आप लोगों ने गूगल में सर्च करना है एक साइट है वहां पर आप लोगों सर्च करना है सबसे पहले हम गूगल सेर्च करेंगे गूगल में जाने के बाद आप लोगो ने यहां पर सेर्च करना है cf autoroute के नाम से एक साइट है वेब साइट काफी मशूर साइट है में भी आप लोगो इस हवाले से पता होगा so cf autoroute के साइट पर जाएंगे पर आप लोगो ने स्क्रॉल डाउन करना है यहां पर लास्ट टेबल हमारे पस बना हो गया यहां पर देख सकते हैं कि unlock bootloader यहां पर आप लोगो ने bootloader के आप लोग को complete डाउनलोड फाइल मिलेगी वह आप लोगो ने कैसे फाइल यूज करनी है वह आप लोग को मॉडल नंबर भी यहां पर गिवन है तो आप अपने मॉडल नंबर के मुताबिक अपने डिवाइस को चूज कर सकते हैं और थर्ली इनके android variants भी गिवन है 6.0 भी है 5.0 भी है 7.0 नॉगट पे भी है और वो डिवाइसे जिनके old variants 6.0 थे marshmallow थे अपग्रेट हो के 9.0 है तो उन डिवाइसे पे भी यह वरके बला है दे मेन थिंग के आपके mobile का model नंबर यहां पर गिवन होना चाहिए and manufacturer नेम यहां पर गिवन होना चाहिए जैसे मेरे mobile का है Samsung Galaxy Mega 6.3 भी है Samsung Galaxy S6H Plus है तो उसका model नंबर यहां पर गिवन होना चाहिए बाकी अगर Android variant अपग्रेड हो जाता है तो उससे कोई फरक नहीं पड़ता यहां पर हमारे पास manufacturer डिफरेंट है जैसे Samsung, Google, Motorola, LG, Huawei के भी गिवन है SS के गिवन है, NVIDIA के हैं Nexus के गिवन है यहां पर नीचे हमारे पास Google के भी है जैसे Google के भी टैबलेट से हम पर अवेलिबल है यह लिमिटेद नंबर ओफ डिवाइस के लिए फिलाल अवेलिबल है यह मैथड़ आफिसद वर्ट करता है यहां से हम कोई भी फाइल डाउनलोड करेंगे लिए जेस्त फौर और आप लोग को शोकरने के लिए यहां से एक मैद दढउनलोड कर लेता हूं एक फाइल के अप लोगों कैसे इसको फ्लैस करने अपनी डिवाइस की मताबिक सो आप लोगोंने जैस्त यहां पर यहां पर जिखायं मेरे पर इस फाल को फर्दर यहां पर गाईड करता हूँ तो यहां मरे परब आल्मस्ट दाउनाट हो चुकी है यहां पर आमझे वाल को demasiado लोकेशन पर चलेंगे फोल्डर में and folder में जाने के बाद यहाँ पर मैं अप लोगों दिखाते हूँ कि एक folder यहां पर गिवन है and यहां से जस्ट सको close कर देते हैं so मैं desktop एसे safe कर चुका हूँ and यहां से सिस्ट अप लोगों ने zip file को extract करना है extract करके आप लोगों दिखा करना है आप लोगों ने इस रूट विंडोस पे क्लिक करना है and that's it और कुछ भी नहीं है रूट विंडोस पे क्लिक करने के बाद आप लोगों मैं मुबाइल की तरफ चलेंगे and मुबाइल में गाइट करते हैं आप लोग को सेटिंग्स so आप लोगों ने मुबाइल में अपने मुबाइल के सेटिंग्स में जाना है सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आप लोगों ने डिवेलपर ओप्शन को इनेबल करना है and डिवेलपर ओप्शन अगर आपके पास इनेबल नहीं है एंड मेरे पास already enable है, so इसे back करेंगे and यहाँ पर आप develop option में जाएंगे, develop option में जाने के बाद आपने क्या करना है, आप लोगों ने दो options को यहाँ पर टिक कर लेना है, first of all आप लोगों ने USB debugging के नाम से एक option होगा, USB debugging, so इसको यह must आपने इसे enable कर लेना, इसे enable करेंगे and secondly, हमारे पास OEM Unlocking का option है, यह mostly devices में given होता है, अगर आपके पास enable है, आपके पास given है, आपके पास given है, आप लोगों ने enable कर लेना है, अगर आपके पास नहीं given, आप लोगों इसे लियार से परिशान नहीं होना, छोड़ दे से आपको, बट अगर आपके पास given है, इसको unlock, untick करना, sorry, tick करना, इसे लाजमी है, आप लोगों इसे tick करना है, OEM Unlocking option को enable करने के बाद अपने mobile को power off करना है, and power off करने के बाद अपने mobile को अपने, अगर आपके पास Samsung का mobile है, आपके पास Samsung का mobile है, आपने mobile को download mode में boot करना है अपने, and उसका method बहुत ही simple है, मैं आप लोगो guide कर देता हूँ, and secondly, अगर आपके पास, आपका mobile जो वह Samsung नहीं है, आपने mobile को अपने fast boot mode में boot करना है, इसके लिए से आप Google करें, के how to boot, आपके mobile का model number to fast boot mode, चीक है, and अगर आपके पास Samsung mobile है, आप लोगों ने just mobile को power off करने के बाद, volume down button, power button, and home key button को एक साथ प्रेस करेंगे, 6-8 second के लिए तो आपका mobile download mode में boot कर जाएगा, उसके बाद आप लोगों को निक्या करना है, अपने mobile को एक अच्छी सी data cable के थुरू, अपने mobile को अपने PC के साथ connect कर लेना है, या laptop के साथ connect कर लेना है, and connect करने के बाद आपको वहां पर show हो जाएगा, आपका mobile connected हो गया है, तो वहां पर आपके पास एक option होगा कि press any key, जो last option है मारे पास, press any key to continue, so वहां पर है, and secondly यहां पर अगर आप देख सकते हैं कि warning के निचे जो option है, वहां पर क्या है आप लोग देख सकते हैं कि we are going to run OEM unlock command on your device, if your device was not previously unlocked, this will wipe all your data, so अगर आपका mobile unlock नहीं है, आपके mobile में जितना भी data है, वो maybe, there is a chance के maybe उसमें जितना भी data आपका वो loss हो सकता है, लेकिन यह confirm नहीं होता, but यह एक some cases में इस तरह होता है, हर मरतबा इस तरह नहीं होता, यह एक option है कि इस तरह से आपके mobile का just कुछ processing होगी, जैसी आप यहाँ पे कोई wiki press करते हैं, so processing होगी, processing करने के बार download mode में आपके पास processing होगी mobile के, and जैसी आपके पास processing done हो जाएगी, आपका mobile restart हो जाएगा, and then आपके mobile का जो OEM unlock है, या bootloader आपके, bootloader उसका automatically unlock हो जाएगा, so मेरे mobile का जो bootloader है, वो automatically पहले सही unlocked है, so मुझे यह दुबारा process apply करने की जरूरत नहीं है, just मैं आप लोगों को एक general method समझाने की कोशिश कर रहा था, कि यार कुछ devices हैं, जिनके bootloader बहुत simply unlocked हो रहे है, so अगर आपके पास यह devices हैं, तो आप अपने mobile को unlock कर सकते हैं, and I hope आप लोगों को यह video छोटा सा tutorial था आप लोगों को समझा आगी होगी, and ज्यादे ज्यादे शेयर करेंगे, and अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, for further videos, and मिलते हैं इंशालला नहीं वीडियो में, thank you so much for watching, bye bye, take care, Allahafiz.